आपको तीन तरह के कलर ही देखने को मिलेंगे, वाइट टाइप का, ब्राउन टाइप का, ब्लैक टाइप का। तो इसका मतलब है आपकी बाइक जो है वो पेट्रोल ज़्यादा ले रही है, मिक्सचर की सेटिंग होने वाली है। ये दायरा है ना, इसके चार हिस्से कर लो, ये आपने एक हिस्सा जो है वो आपने क्लॉकवाइज वापस से घुमा देना है। आपने चेक किया कि इस तरीके से गीला गीला है और थोड़ी सी ऑयल की स्मेल आ रही है, और उस कंडीशन में आपकी बाइक का जो इंजन ऑयल है वो कम होता रहेगा बाइक में। सैंडी पार्टिकल्स यानी कि रेत रेत टाइप आपको रेतीला सा फील होता है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है TAYYAB AZiZ और आप देख रहे हैं Study Of Bikes। Spark plug के कलर्स को देखकर बाइक की माइलेज का पता लगाना कि आपकी जो बाइक है वो कितना पेट्रोल ले रही है, ज़्यादा ले रही है, कम ले रही है या बिल्कुल इक्वल ले रही है। और इसके अलावा स्पार्क प्लग की कंडीशन को देखते हुए अपनी बाइक की जो इंजन की हालत है उसका जायज़ा लेना कि आपका जो इंजन है वो किस कंडीशन में है, इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं माइलेज आपने कैसे पता लगानी है अपने स्पार्क प्लग के कलर को देखते हुए। तो जब भी आप किसी भी बाइक का जो स्पार्क प्लग है उसको आप खोलेंगे तो आपको तीन तरह के कलर ही देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आपको कलर देखने को मिलेगा एक इस तरह वाइट टाइप का, और नंबर टू पे आपको देखने को मिलेगा इस तरह ब्राउन टाइप का, और नंबर थ्री पर आपको देखने को मिलेगा बिल्कुल ब्लैक टाइप का। ठीक है, अब ये तीन कलर्स ही होते हैं, इसके अलावा और कोई कलर नहीं होता। अब अगर आप बहुत इसमें डीप में जाए, जो कि जाना नहीं चाहिए, तो उसमें क्या होगा कि अगर आपकी बाइक में आप कहेंगे कि थोड़ा थोड़ा येलो शो हो रहा है या थोड़ा थोड़ा मुझे मेहरून टाइप का शो हो रहा है, तो वो दोनों रेड हो या चाहे येलो हो, उसको हम ब्राउन ही कंसीडर करेंगे। उसके फिर डीप में जाके बहुत ज़्यादा और वैल्यूज़ होती हैं, मगर इतना एक्यूरेट आपका जो इंजन होता है वो नहीं हो सकता क्योंकि ये कार्बोरेटर बेस्ड इंजन होते हैं। अब सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि कलर्स को लेकर। कलर्स को देखकर आप बाइक का बता सकते हैं बहुत आसानी से कि आपकी बाइक की जो चैम्बर में बर्निंग हो रही है वो किस तरह से हो रही है। ठीक है, यानी कि आप कलर से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी बाइक की जो फ्यूल एवरेज है वो आपको सही मिल रही है, कम मिल रही है या फिर बहुत ज़्यादा अच्छी मिल रही है। ठीक है, और प्लग की हालत को देख करके आपकी बाइक का प्लग थोड़ा थोड़ा गीला हो रहा है या इसमें थोड़े थोड़े सैंड टाइप के पार्टिकल्स आ रहे हैं, वो कंडीशन को देखते हुए आप बाइक की इंजन की हालत देख सकते हैं कि आपकी इंजन की जो हालत है वो कैसी है, क्या आपका जो हेड सेंटर है उसका काम होने वाला है या नहीं होने वाला। ठीक है, तो पहले हमने बात करनी है कलर्स को लेकर। ठीक है, कलर्स मैंने आपको बता दिए तीन तरह के होते हैं, मैंने डिफरेंट बाइक से निकाले हुए हैं स्पार्क प्लग। ठीक है, एक इस बाइक का है और दो और बाइक्स के हैं। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ब्लैक कलर का। अगर ब्लैक कलर का आपका स्पार्क प्लग बाइक से निकल रहा है और बिल्कुल ड्राई है, ठीक है, ब्लैक कलर का निकल रहा है और ड्राई स्पार्क प्लग है, ऐसे करने से कोई ऊपर ऑयल वगैरह नहीं लगा हुआ, तो इसका मतलब है आपकी बाइक जो है वो पेट्रोल ज़्यादा ले रही है, पेट्रोल जो है वो चैम्बर में ज़्यादा आ रहा है और बर्न कम हो रहा है। ठीक है, यानी कि जितना बर्न होना है उतना हो गया है, उसके बाद एक्स्ट्रा जो है वो पेट्रोल आ रहा है। अगर आपके बाइक का स्पार्क प्लग ब्लैक कलर का है और ड्राई है, याद रखिए गीला नहीं है, ड्राई है, ठीक है, तो आपकी बाइक का इंजन तो ठीक है, लेकिन आपकी बाइक की यहाँ से मिक्सचर की सेटिंग होने वाली है। ठीक है, आप उसकी जो मिक्सचर की सेटिंग है वो कर सकते हैं, मैंने वीडियो यूट्यूब पर डाली हुई है। अगर ब्लैक कलर का आ रहा है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपने बाइक की जब भी ट्यूनिंग करवानी है तो आपने साथ ही उसके जो मिक्सचर की सेटिंग वो आपने कर लेनी है, जिससे आपका जो बाइक का पेट्रोल है वो दोबारा से सेट हो सके। ठीक है, ये हो गया ब्लैक स्पार्क प्लग। उसके बाद अगर आपकी bike इस तरह ब्राउन कलर का स्पार्क प्लग निकाल रही है, तो इसका मतलब है आपको कोई यहाँ पर मिक्सचर की सेटिंग करने की जरूरत नहीं है। अगर ब्राउन कलर का इसमें रेड भी आ सकता है और थोड़ा थोड़ा येलो भी आ सकता है। अगर इस कलर का आपकी बाइक जो है वो स्पार्क प्लग बाहर निकालती है, ठीक है, तो इसका मतलब है कि आपकी बाइक में जो एयर है और जो फ्यूल है इसका प्रॉपर मिक्सचर होकर जो बर्निंग है वो हो रही है, यानी कि आपकी बाइक में जितनी बर्निंग होनी चाहिए उतनी हो रही है और आपकी बाइक की जो पेट्रोल है वो बिल्कुल ठीक आ रही है, ठीक है, और परफॉर्मेंस भी आपकी बाइक अच्छी दे रही होनी है। तो ये देखिए इस तरीके से ब्राउन अगर होगा तो इसका मतलब है आपकी बाइक की जो सेटिंग है बिल्कुल ओके है, तो कोई आपको मिक्सचर की सेटिंग छेड़ने की जरूरत नहीं है। ये होगी इसकी कंडीशन। अब हम तीसरे प्लग को देखते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम बात कर लेते हैं इस वाइट कलर के स्पार्क प्लग की। अब इसको डिफाइन करने से पहले मैं आपको पहले वाले दो दिखाता हूँ। पहले वाले ब्लैक कलर में क्या था? ब्लैक कलर में ये था कि आपकी बाइक का जो पेट्रोल है वो ज़्यादा जा रहा है, ठीक है, और इसमें क्या था कि आपकी बाइक में पेट्रोल और एयर जो है वो प्रॉपर मिक्स होकर चैम्बर में जा रही है और बर्निंग ठीक तरीके से हो रही है, यानी कि आपकी बाइक बिल्कुल ठीक है। अब तीसरे में क्या है कि इसमें दो कंडीशंस आ सकती हैं। अगर आपकी बाइक वाइट कलर का स्पार्क प्लग दे रही है तो नंबर एक कंडीशन क्या हो सकती है कि आपकी बाइक में फ्यूल थोड़ा कम जा रहा है, और नंबर दो ये कंडीशन हो सकती है कि फ्यूल तो ठीक जा रहा है लेकिन आपकी बाइक में कोई प्रॉब्लम है जिससे जो एयर है वो ज़्यादा पीछे कार्बोरेटर से आ रही है, ठीक है। अब जो नंबर दो प्रॉब्लम है जिसमें जो एयर है वो ज़्यादा आ रही है, उसमें आम बाइक्स में एक ही चीज़ देखने को मिलती है। वो प्रॉब्लम क्या हो सकती है, जो फिल्टर का जो कवर है वो कहीं ना कहीं से फटा हुआ होगा, ठीक है। आपने फिल्टर के कवर को खोल कर देखना होता है कि कहीं से वो फटा ना हुआ हो, जिससे जो आपकी बाइक का जो एयर है वो ज़्यादा जा रही है बाइक के अंदर फ्यूल के निस्बत है। नंबर तो क्या सकता है कि आपकी जो बाइक की एयर है वो ठीक जा रही हो, फिल्टर यहाँ से कहीं से फटा हुआ ना हो, ठीक है, लेकिन आपकी बाइक की जो फ्यूल है वो थोड़ा कम जा रहा हो। देखिए हवा, या तो हवा स्टेबल होगी, हवा प्रॉपर जा रही है, लेकिन फ्यूल इससे कम जा रहा है, तब भी ये वाइट कलर का प्लग होगा। और नंबर दो, जो फ्यूल है वो इक्वल है, हवा ज़्यादा जा रही है। तो ये जो दो चीज़ें हैं ना, इनको हमने फोकस करना है। जो हवा ज़्यादा जा रही है वो एक ही चीज़ का प्रॉब्लम आ सकती है, क्या कि आपकी बाइक का जो फिल्टर है, फिल्टर कवर वो कहीं ना कहीं से फटा होगा, वो आप खोल के दे सकते हैं। लेकिन जो ज़्यादातर यहाँ पे केसेज आते हैं वो इसका फ्यूल कम जाने पर आते हैं, ठीक है, फ्यूल थोड़ा सा कम जा रहा होता है। अब अगर आपकी बाइक का इस तरीके से वाइट कलर का प्लग निकलता है और आपका जो फिल्टर है, फिल्टर कवर वो कहीं से फटा हुआ नहीं है और आपको बाइक की जो परफॉर्मेंस से कोई प्रॉब्लम भी नहीं है और आपकी बाइक आपको चलाने में मज़ा आ रहा है, ठीक है, तो आपको कोई चेंजेस करने की जरूरत नहीं है। वाइट कलर के जो स्पार्क प्लग है ये आपके इंजन को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बल्कि आपको एवरेज बहुत अच्छी मिलेगी। लेकिन लेकिन यहाँ पर जिस बाइक में से या जिस इंजन में से सफ़ेद कलर का निकलता है प्लग, वो इंजन ज़्यादा सही तरीके से चल नहीं पाता। मतलब क्या होता है कि आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं मिलती, बाइक की स्पीड पिक बहुत कम हो जाती है। लेकिन अगर इसके बावजूद आप बाइक को चलाते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, आपके आपके इंजन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बाइक थोड़ी थोड़ी रफ चलेगी और पिक में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी कि एकदम से जो निकलती है ना वो नहीं निकलेगी। लेकिन ये फिर क्यों होता है वाइट कलर का, अगर इसमें फ्यूल का मसला है? वो इसलिए होता है कि जिस तरीके से मैंने आपको बताई हुई है कि मिक्सचर की सेटिंग आपने करनी है, उस तरीके से करने के बाद आपका जो स्पार्क प्लग होता है, पिछली वीडियो में बताया हुआ है, वो ब्राउन कलर का निकलना चाहिए। मैक्सिमम बाइक्स में ब्राउन कलर का निकलेगा। अगर ब्राउन के बजाय इस तरह का निकलता है तो फिर आपने उसकी जो सेटिंग पहले मैंने आपको वीडियो में बताई हुई है वो करने के बाद अगर इस तरह का प्लग निकल रहा है तो आपने जो इसका बाइक का जो फ्यूल का स्क्रू होता है किसी भी कार्बोरेटर का, वो आपने वन क्वार्टर एक दायरा इतना होता है ना, इसके चार हिस्से करो, वन क्वार्टर एक हिस्सा, एक हिस्सा आपने क्लॉकवाइज घुमा देना है। तो उसके बाद इंशाअल्लाह आपको दोबारा से जो स्पार्क प्लग है वो आपको ब्राउन सा मिलेगा, ठीक है। मैं बताता हूँ कि अगर आपकी जो कंडीशंस है बाइक की इन तीनों की वो निकल रही है तो आपने किस तरीके से जो है इसका हल करना है। मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ थोड़ा कार्बोरेटर के पास लाकर। ब्राउन अगर आपकी बाइक का निकलता है तो, तो बिल्कुल ओके है, वाइट निकलता है और आपको अगर अपनी बाइक की परफॉर्मेंस से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप चला सकते हैं, अदरवाइज आप दोबारा से सेटिंग कर सकते हैं मिक्सर की, जिससे जो आपकी बाइक का स्पार्क प्लग है दोबारा इस तरीके से निकलेगा। और ये ना समझे कि मैं अगर इस तरीके का निकल रहा है तो मेरी बाइक की जो एवरेज है वो बहुत अच्छी मिलेगी, एक दो किलोमीटर आपकी बाइक ज़्यादा चल जाएगी इससे। सबसे बेस्ट ये है, इसमें क्या होता है, ये ब्राउन कलर में आपका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी मिलती है और आपकी बाइक की जो फ्यूल एवरेज है वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, यानी कि बाइक फ्यूल कम ले रही होती है। और ब्लैक में तो फिर फ्यूल बहुत ज़्यादा लगता है ना, तो इसको तो आपने सेटिंग करनी होती है। अब मैं थोड़ा सा मैं आता हूँ कार्बोरेटर के पास, फिर आपको बताता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी बाइक का कार्बोरेटर है, ठीक है। किसी भी बाइक का कार्बोरेटर है उसमें एक ये रेस का स्क्रू होता है और एक ये पेट्रोल का होता है। नंबर वन हमने क्या डिस्कस किया था, ब्लैक कलर का। अगर ब्लैक कलर का स्पार्क प्लग आपकी बाइक दे रही है तो आपने जो सेटिंग है वो कैसे करनी होती है किसी भी कार्बोरेटर की। बाइक को स्टार्ट करना है, बाइक को गर्म करना है, पहले मैंने वीडियो में बताया हुआ है। रेस को थोड़ा बढ़ा देना है, उसके बाद फ्यूल को, फ्यूल जो स्क्रू है उसको प्रॉपर बंद करना है और आहिस्ता आहिस्ता खोलना है। जहाँ पर आपकी बाइक सबसे ज़्यादा हाई आरपीएम पे और सबसे ज़्यादा शो कर रही हो वहाँ पर इसको छोड़कर आपने रेस को कम कर देना होता है। ऐसी है ये मिक्सर की सेटिंग है, ऐसे आपने करना है। अगर आपकी बाइक ब्लैक कलर का स्पार्क प्लग दे रही तो आपने ऐसे करना है। उसके बाद पाँच से छः किलोमीटर बाइक को चलाना है और स्पार्क प्लग को बाहर निकालना है। नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि आपकी बाइक इस तरीके का जो है वो स्पार्क प्लग देगी ब्राउन कलर का, तो, तो ओके है, कोई मसला नहीं। बहुत कम चांसेस हो गए कि आपकी बाइक इस तरीके से वाइट में, ये सेटिंग करने के बाद वाइट में आपको स्पार्क प्लग देगी। तो आपने पहले तो बाइक चलानी है, अगर आपको ठीक लग रहा है, ठीक है यार मुझे अच्छी परफॉर्मेंस मिल रही है। अगर आप सुनते हैं कि ठीक है यार कोई बात नहीं मैं ऐसी बाइक चला लूँगा, लेकिन बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार नहीं मुझे वो परफॉर्मेंस अच्छी नहीं मिल रही, एकदम से जो बाइक हाथ से निकलती है वो नहीं निकल रही। तो फिर आपने सेटिंग यही रहने देनी है, बस बाइक को स्टार्ट करना है और ये जो स्क्रू है इसको आपने वन क्वार्टर इस तरीके से टर्न कर देना है क्लॉकवाइज, ठीक है। वन क्वार्टर कितना होगा, ये दायरा है ना, इसके चार हिस्से कर लो तो एक हिस्सा, ठीक है, ये आपने एक हिस्सा जो है वो आपने क्लॉकवाइज वापस से घुमा देना है। तो इंशाअल्लाह ताला आपकी बाइक फिर पक्की बात है इस तरीके का ब्राउन कलर का प्लग देगी। ये तो हो गया इसके माइलेज की बात। अब बात करते हैं माइलेज से हट के कि हमारी बाइक का जो इंजन, इंजन में क्या हेड सिलेंडर जो है इसकी, इनकी कंडीशन कैसी है, इनका मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने अपनी बाइक का जो प्लग है वो निकाला है बाइक में से, और वो निकलने के बाद आपने चेक किया कि इस तरीके से गीला गीला है और थोड़ी सी ऑयल की स्मेल आ रही है, इसका मतलब है कि आपके चैम्बर में आ रहा है इंजन ऑयल, और उस कंडीशन में आपकी बाइक का जो इंजन ऑयल है वो कम होता रहेगा बाइक में, यानी कि जब आप इंजन ऑयल चेंज कराएंगे तो आपकी बाइक में से जो ऑयल है वो कम निकलेगा। तो उस कंडीशन में सबसे पहले तो आपने ये चेक करना होता है कि आप बाइक जो इंजन ऑयल है वो थोड़ा मोटे वाला यूज़ करके देख लें, ट्वेंटी डब्ल्यू फिफ्टी चेंज कराएं, उसके बाद भी अगर ये कंडीशन आ रही है तो फिर आपको हेड सिलेंडर का काम करवाना पड़ेगा, या आपकी बाइक जो सिलेंडर है उसके जो पिस्टन है, पिस्टन, पिस्टन का रिंग्स या पिस्टन का काम होने वाला है, या फिर जो आपके वाल्व्स के सील्स हैं वो आपको चेंज करनी होती है, ठीक है, वो खोल के पता लगता है। ये होगी एक कंडीशन स्पार्क प्लग अगर आपका गीला गीला निकल रहा है, ठीक है, उसके ऊपर ऑयल लगा हुआ। तो उसके बाद अगर आपकी बाइक का स्पार्क प्लग ऐसा निकल रहा है कि आप ऐसा करते हैं तो उसके ऊपर सैंडी पार्टिकल्स यानी कि रेत रेत टाइप आपको रेतीला सा फील होता है, तो इसका मतलब है कि आपके जो वाल्व्स हैं उनकी अब ग्राइंडिंग होने वाली है, वो रगड़ रगड़ खा के अब वो पुराने हो चुके हैं, उनकी ग्राइंडिंग होने वाली है, वो फिर आपको खोल कर उनकी ग्राइंडिंग करवानी पड़ती है। तो ये दो तरीके से आप इसकी जो इंजन की कंडीशन है वो आप पता लगा सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा एक और चीज़ कि आपकी बाइक जब भी आपने सर्विस करनी है, आपने कहा कि यार पहले प्लग निकाला, आपने देखा कि यार इसका कलर ठीक नहीं है, ठीक करने के लिए आपने मिक्सचर की सेटिंग की यहाँ से, ठीक है। सेटिंग करने के बाद आपने बाइक को स्टार्ट करके दोबारा से आपने फटाफट से ये खोल के चेक नहीं करना, आपने बाइक को चार से पाँच किलोमीटर चलाना है, उसके बाद ही इसका कलर चेंज होगा, ठीक है। तो बस फ्रेंड्स यही थी आज की वीडियो। मेरा नाम है TAYYAB AZiZ, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks and अल्लाह हाफिज़।